Hello dear students, welcome to the first part of electricity. So ये लास्ट चैप्टर है फिजिक्स का। केमिस्ट्री का लास्ट चैप्टर ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। बायो का फूड प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट थोड़ा सा बचा है, वो भी कंप्लीट कर लेंगे। सो, इसको भी हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं। साथ ही साथ मैथ्स मास्टरी के बारे में बता दूं, अगर आप लोग अभी तक एनरोल नहीं करे हो तो आप लोग एनरोल कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लिंक के ज़रिए आप लोगों को इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगा अबाउट मैथ्स मास्टरी, जो कि एक स्पेशल कोर्स है क्लास एट स्टूडेंट्स के लिए, जहाँ पर आपको मैथ्स के चैप्टर्स को पढ़ाया जा रहा है। आपको आपके कंटेंट में जितने भी चैप्टर्स होंगे बच्चों, आपको वहाँ पर उसका वीडियो मिल जाएगा। तो आप लोगों के लिए क्या है ना, वो मैथ्स लाइक आप जो भी प्रॉब्लम फेस करते हो तो वो आप लोगों को डाउट्स वाउट्स क्लियर करने में मदद करेगा। Now without wasting any time, let's get started with the video. Okay, <clears throat> so electricity electricity हम सबको पता है, जैसे कि साउंड हो गया, लाइट हो गया, ये लोग एक फॉर्म ऑफ एनर्जी होते हैं। वैसे electricity is also a form of energy. ठीक है, जो इलेक्ट्रिसिटी है वो एनर्जी है। क्लियर, मैटर नहीं है इलेक्ट्रिसिटी, जैसे साउंड मैटर नहीं है, लाइट मैटर नहीं है, वैसे इलेक्ट्रिसिटी भी मैटर नहीं है बच्चों। ये एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है। साउंड एनर्जी होता है, लाइट एनर्जी होता है, हीट एनर्जी होता है। सिमिलरली इलेक्ट्रिसिटी भी एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है। एंड ये जो इलेक्ट्रिसिटी है, इसका जो एग्जिस्टेंस होता है वो होता है due to the charges in all atoms, because हम सबको पता है जितने भी चीज़ें हैं वो सब एटम से बने हुए हैं। ठीक है, एटम्स में चार्ज होते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी चार्ज होते हैं, वो चार्जेस की वजह से, आगे हम लोग पढ़ेंगे कौन सी चार्ज की वजह से होता है, बट बेसिकली चार्जेस की वजह से ही इलेक्ट्रिसिटी हम लोगों को देखने को मिलता है। Clear, it is a form of energy existing as charges in all atom, charges in all atom. ठीक है, सिंपल सा है। नाउ <clears throat> अगर हम लोग बात करें कि ये जो वर्ड इलेक्ट्रिसिटी है, इसको कौन से वर्ड से डिराइव किया गया है, तो इसका बच्चों एक ग्रीक वर्ड है इलेक्ट्रॉन, सेम ऐसे ही स्पेलिंग थोड़ा डिफरेंट है इलेक्ट्रॉन का, सी के जगह में के है। So the word electricity is derived from the word electron, Greek word electron. इसका मतलब होता है एम्बर। एम्बर का फोटो मैं यहाँ पर शेयर कर दे रही हूँ। एम्बर आप लोगों को पता होगा, आप लोग पढ़े होंगे। अब फॉसिलाइज्ड यहाँ पर लिखा हुआ भी है, एक फॉसिलाइज्ड ट्री रेजिन। तो बेसिकली ये जो वर्ड है ना, ग्रीक वर्ड इलेक्ट्रॉन, जिसका मीनिंग एम्बर है, उस वर्ड से इलेक्ट्रिसिटी वर्ड को लाइक डिराइव किया गया है। ठीक है, फिर हम लोग वो एटम के अंदर के चार्जेस का बात कर रहे थे, तो बेसिकली दो टाइप के चार्ज होते हैं, एक होता है पॉजिटिव, एक होता है नेगेटिव। तो चार्जेस बच्चों दो टाइप के होते हैं। एटम के अंदर में जो हम चार्ज का बात कर रहे हैं वो दो टाइप के होते हैं, पॉजिटिव एंड नेगेटिव। ये चीज़ आप लोग पढ़े हो केमिस्ट्री में तो समझ गए होगे, है ना। पॉजिटिव किसका होता है, नेगेटिव किसका होता है, इसमें भी सेम है, है ना, वैसे ही है। ओके, फिर एक और यहाँ पर टर्म है, जैसे कि अगर मैं बात करूँगी स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी का, ये चीज़ भी आप लोग देखोगे तो बच्चों स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी एक्चुअली ना, अब देखो जो चार्जेस होते हैं एटम के अंदर में, जो चार्ज होते हैं उनकी वजह से हम लोग को इलेक्ट्रिसिटी फील करने को मिलता है, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी का एग्जिस्टेंस उन्हीं की वजह से होता है। अब हम लोग के घर में जो हम लोग को इलेक्ट्रिक करंट मिलता है उसी को इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं, ठीक है। ये स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी घर में जो इलेक्ट्रिक करंट हम लोगों को मिलता है उससे डिफरेंट है। स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी का मतलब है वही चार्जेस की वजह से ही होगा, लेकिन ये चार्जेस सरफेस के ऊपर ऊपर में रहेंगे। Accumulation of electric charges, electrical charges on the surface of a material, material के सरफेस के ऊपर ऊपर सरफेस में रहेंगे, तो वहाँ का जो वो इलेक्ट्रिसिटी को हम बोलते हैं स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी। यहाँ पर चार्ज मूव नहीं करेंगे, मूविंग चार्ज को हम लोग नहीं बोलेंगे, ठीक है। मूविंग, अगर चार्ज मूव कर रहा है, because घर में जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी हम लोग को मिलता है वो मूविंग चार्ज की वजह से होता है, ठीक है। मूविंग चार्जेस की वजह से इलेक्ट्रिक करंट, जिसको हम नॉर्मली सिंपली इलेक्ट्रिसिटी भी बोलते हैं, तो that is due to the moving charges. But जो चार्ज सिर्फ सरफेस के ऊपर में एक्यूमुलेट, एक्यूमुलेट मतलब रहना एक साथ, ठीक है, एक साथ होके जो चार्जेस एक सरफेस के ऊपर में आते हैं तो उसकी वजह से जो करंट है या इलेक्ट्रिसिटी है उसको बोलते हैं स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी। तो यहाँ पर वो लोग मूव नहीं करते, बट इस केस में वो लोग मूव कर रहे हैं, ये सिंपल सा है, ठीक है। ओके, <clears throat> अभी static electricity and atomic structure, तो थोड़ा सा एटम के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। ओके, सो एटम थोड़ा इस टाइप से दिखता है, केमिस्ट्री में पढ़े हो, एटम हम लोग को इस टाइप से देखने को मिलता है। एटम हर मैटर के अंदर में पाया जाता है, बहुत सारे एटम होते हैं, बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, इवन पावरफुल माइक्रोस्कोप से भी हम लोग देख सकते नहीं है, ऐसा है, ठीक है। मतलब काफ़ी बहुत ही पता नहीं कौन सा टाइप का माइक्रोस्कोप इसके लिए चाहिए, बहुत ज़्यादा पावरफुल माइक्रोस्कोप लगता है, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पर ये आपका एटम का स्ट्रक्चर आप लोग जो पढ़े हो आपको पता है, बीच में न्यूक्लियस होता है और उसके चारों तरफ में ऐसे बहुत सारे शेल्स या फिर ऑर्बिट जो भी आप लोग बोल सकते हो वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। फिर इसमें चार्जेस भी होते हैं, आप लोग पढ़े हो ना, पॉजिटिव एंड नेगेटिव। तो बच्चों ये जो न्यूक्लियस है, बीच वाला पार्ट, सेंट्रल जो कोर होता है किसका, एटम का, उसको हम लोग न्यूक्लियस बोलते हैं। न्यूक्लियस के अंदर में दो चीज़ पाए जाते हैं, जो जो इंपॉर्टेंट लगेगा नोट डाउन करते रहना, ठीक है। उसके अंदर में दो चीज़ पाए जाते हैं, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। एक है प्रोटॉन, एक है न्यूट्रॉन। प्रोटॉन का जो चार्ज होता है वो होता है पॉजिटिव, न्यूट्रॉन का कोई चार्ज नहीं होता। आप लोगों को क्लियर होगा ये चीज़ें, फिर भी थोड़ा बहुत देख लेते हैं। प्रोटॉन का पॉजिटिव चार्ज, न्यूट्रॉन का नो चार्ज, न्यूट्रल होता है। फिर ये जो गोल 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 आप लोगों को थोड़ा सा ऑर्बिट टाइप दिखता होगा ना, गोल गोल स्ट्रक्चर, वो होता है बच्चों शेल या फिर ऑर्बिट।
वो ऐसा चीज़ होता है जिसमें इलेक्ट्रॉन्स लोग घूमते हैं अराउंड the nucleus. तो इलेक्ट्रॉन्स लोग जो होते हैं वो लोग न्यूक्लियस के चारों तरफ ऐसे गोल गोल घूमते रहते हैं, किसमें, ये शेल या ऑर्बिट में। तो मैं यहाँ पर ये जो दिख रहा है ना, ये शेल या ऑर्बिट कुछ भी बोल सकते हो आप लोग, इलेक्ट्रॉन्स इसी में रहते हैं, ठीक है। अगर हम लोग बात करेंगे कि एक एटम का, कोई भी एटम ले लो, ठीक है, एक एटम का चार्ज क्या होता है वो, क्योंकि इसके अंदर में इतने सारी चीज़ होते हैं, है ना। अब देखो एटम के अंदर में आपका इलेक्ट्रॉन भी है जिसका चार्ज होता है नेगेटिव, प्रोटॉन भी है जिसका चार्ज होता है पॉजिटिव, और न्यूट्रॉन का तो चलो कोई चार्ज नहीं है, मतलब पॉजिटिव वाले भी हैं माइनस वाले भी हैं। तो एटम के पास कौन सा चार्ज होगा, पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा? तो बच्चों एटम का कोई चार्ज नहीं होता है। क्यों? क्योंकि एटम के अंदर में इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन जिसका पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज होता है, ये लोग इक्वल नंबर के रहते हैं। अगर दस टू प्लस वाले हैं तो दस टू माइनस वाले हैं, दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर लेते हैं, तो इसका नेट कोई चार्ज नहीं आता, इसलिए ये न्यूट्रल होता है, ठीक है। आप प्लस टेन माइनस टेन करोगे, अगर मैथ्स के हिसाब से सॉल्व करोगे तो ज़ीरो आएगा ना। अगर इसके पास दस ठो प्रोटॉन है तो इसके पास दस ठो इलेक्ट्रॉन है सपोज, तो ये लोग सपोज कैसा रहता है, ठीक है, तो ये लोग एक दूसरे को कैंसिल कर लेंगे, प्लस टेन माइनस टेन क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। That means इसमें कोई ऐसे नेट चार्ज नहीं होता है, इसलिए हम लोग बोलते हैं कि an atom is electrically an atom is electrically neutral. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है केमिस्ट्री के हिसाब से भी, उसमें तो पहले से ही पूछ देते हैं, है ना। ओके, यहाँ पर भी वही सब चीज़ें हैं जो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। Protons and neutrons are present in the nucleus and are bound by very strong force of attraction, बीच में रहते हैं वो लोग, ठीक है। अच्छा, अभी जो शेल्स होते हैं या फिर ऑर्बिट्स होते हैं उसमें इलेक्ट्रॉन्स लोग घूमते रहते हैं, ठीक है। अब बच्चों एक चीज़ मतलब आप लोग ध्यान रखना कि बेसिकली नॉर्मली क्या होता है कि ये तो न्यूक्लियस हो गया, इसके चारों तरफ शेल है, इलेक्ट्रॉन्स लोग घूमते रहते हैं। इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स मतलब न्यूक्लियस जो है बीच में, उसमें प्रोटॉन है न्यूट्रॉन है। अब बीच का जो न्यूक्लियस है आप लोगों को पता है उसमें प्रोटॉन है तो उसका पॉजिटिव चार्ज होगा। तो बच्चों ऑपोजिट एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं ना, प्लस माइनस लोग करते ही हैं। तो इनके बीच में भी न्यूक्लियस में जो प्रोटॉन है उसके बीच में और जो इलेक्ट्रॉन्स घूमते हैं उनके बीच में भी ना एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बोलते हैं उसको हम लोग, ठीक है। एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उनके बीच में। तो जो इलेक्ट्रॉन्स लोग न्यूक्लियस के पास पास वाले शेल में घूम रहे हैं, तीन ठो तो नहीं बनाना चाहिए, बना दी हूँ वैसे ही। तो जो इलेक्ट्रॉन्स लोग न्यूक्लियस के पास वाले शेल में घूमते हैं वो लोगों को ना न्यूक्लियस ज़्यादा ताकत से खींचता है as compare to that electron जो कि एकदम लास्ट लास्ट या दूर दूर वाले शेल में होते हैं। तो उनके बीच में जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है ना वो कम होता है, लेकिन न्यूक्लियस के पास वाले जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ना वहाँ पर मतलब न्यूक्लियस उनको बहुत ही स्ट्रॉन्ग फोर्स के साथ खींचता है, ठीक है। इस चीज़ को थोड़ा याद रखना, नोट डाउन भी कर सकते हो। अभी यहाँ पर आप लोगों को पता होगा कि जो एटम में जो लास्ट शेल होता है या लास्ट ऑर्बिट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, वैलेंस शेल, ठीक है, या फिर लास्ट शेल या फिर आउटर मोस्ट शेल या फिर अल्टीमेट शेल, बहुत सारा वर्ड है अल्टीमेट शेल, ठीक है। और लास्ट शेल में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे, आखिरी वाले शेल में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स देखने को मिलेंगे उनको हम लोग बोलेंगे वैलेंस इलेक्ट्रॉन। क्या बोलेंगे? Valence electron. Clear? तो ये जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है जो एकदम दूर दूर में है, मतलब न्यूक्लियस से जो एकदम लास्ट में दूर दूर में रहते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन, वो लोगों को न्यूक्लियस उतना जोर से नहीं खींच पाता, बेसिकली नहीं खींच पाता। जो कंडक्टर्स होते हैं ना उनमें न्यूक्लियस इतना जोर से उनको नहीं खींच पाता, मतलब ये लोग बहुत ईजिली थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा हम लोग इनमें अगर बाहर से कुछ आउटर फोर्स देंगे या फिर एनर्जी देंगे, आप लोग हायर क्लासेस में पढ़ोगे तो हम लोग ये लास्ट वाले इलेक्ट्रॉन को ना न्यूक्लियस के फोर्स से दूर कर सकते हैं, मतलब इसको फ्री कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है they can be easily knocked off और ट्रांसफर टू अदर एटम्स। दूर वाले जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, क्योंकि न्यूक्लियस और उसके बीच में उतना स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं होता है, तो हम लोग वो लास्ट वाले इलेक्ट्रॉन्स को ईजिली निकाल सकते हैं और फ्री बना सकते हैं। Clear? They can break loose और move about freely inside a substance, मतलब उनको हम लोग इसके चंगुल से हटा के फ्री कर देंगे तो ये फ्री होके आराम से एटम के अंदर में फ्रीली घूम पाएगा, ठीक है। तो हम लोग उस समय उसको बोलेंगे free electrons. So valence electrons can be easily knocked off और transferred to other atoms. They can break loose और and move about freely inside a substance as free electrons. Clear? अभी ये चीज़ आपके क्वेश्चन मतलब कोर्स में नहीं है कि हम लोग इसको फ्री कैसे कर सकते हैं, कैसे वैलेंस इलेक्ट्रॉन को हम लोग हटा सकते हैं, वो सब हायर क्लासेस में, ठीक है, ओके। अब एक चीज़, अगर एक सब्सटेंस है और वो इलेक्ट्रॉन को गेन कर रहा है, गेन कर रहा है मतलब एक्सेप्ट कर रहा है, रिसीव कर रहा है, तो इलेक्ट्रॉन अगर उसमें आ गया तो उसका क्या चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज, ठीक है। अगर एक जैसे कि ये सब्सटेंस है पेन, अगर इसके अंदर में इलेक्ट्रॉन आया कहीं से बाहर से तो इसका नेट नेगेटिव चार्ज हो जाएगा। लेकिन अगर ये सब्सटेंस इलेक्ट्रॉन किसी को दे रहा है, अपने से निकाल रहा है, ठीक है, तो इसके पास जो चार्ज होगा वो होगा पॉजिटिव चार्ज। इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाएगी तो पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं वही चीज़ लिखी हूँ। और हमेशा बच्चों इलेक्ट्रॉन्स ही मूव करते हैं, जो हम लोग पढ़ते हैं ना कि electricity is due to the flow of charge. Flow of charge मतलब फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि प्रोटॉन तो न्यूक्लियस के अंदर होता है और प्रोटॉन नहीं निकल सकता, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स लोग बाहर बाहर होते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स लोग निकल सकते हैं, तो इलेक्ट्रॉन्स ही फ्लो करते हैं। क्लियर? अभी behaviour of electric charge.
Behaviour of electric charge. So like charges repel each other, ये चीज़ आप लोग पढ़े होगे, मैग्नेट में भी पढ़े होगे पोल्स का। और मैप जैसे पोल्स में लाइक पोल्स रिपेल होता है ना, वैसे ही इसमें भी जो एक जैसे चार्ज होते हैं, जो एक जैसे चार्ज होते हैं, जैसे कि पॉजिटिव चार्ज है या फिर सिर्फ नेगेटिव नेगेटिव चार्ज है, तो वो लोग एक दूसरे को रिपेल करते हैं। जैसे कि आप लोग चुंबक लेते हो मैग्नेट, एक देखना एक बार ऐसा होता है कि जब आप लोग same same pole of magnet को पास लेके आओगे तो लोग दूर भागते हैं। That means उनका सेम सेम पोल रहता है, जैसे ये नॉर्थ है तो ये भी नॉर्थ है, दोनों को पास लाएंगे तो दोनों रिपेल होंगे, दो साउथ वाले पोल को एक साथ लाओगे तो रिपेल होंगे। तो यहाँ पर वैसे ही है कि जो लाइक चार्ज होता है ना, जैसे कि आपके पास दो ऑब्जेक्ट है, सपोज इसमें प्लस चार्ज है, इसमें भी प्लस चार्ज है, अगर मैं इनको पास में लाऊंगी ना तो ये लोग दूर भागेंगे एक दूसरे से, तो लाइक चार्ज रिपेल करता है एक दूसरे को। अनलाइक चार्ज जो अलग अलग चार्ज होते हैं, जो ऑपोजिट चार्ज होते हैं प्लस माइनस वाले, वो लोग अट्रैक्ट करते हैं एक दूसरे को, ठीक है। Unlike charges attract each other, जो अलग अलग चार्ज होते हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, इसको याद रखना, ठीक है। अभी अभी आपके बुक में ना एक एक्सपेरिमेंट दिया था इससे रिलेटेड। जैसे कि हमारे पास एक ग्लास रॉड है, सिंपल कांच का, आप लोगों के बुक में टम्बलर लिखा होगा, मैं यहाँ पर ग्लास रॉड ली हूँ। सपोज हमारे पास ग्लास रॉड है, आप लोग ग्लास रॉड को पेपर, जैसे पेपर का एकदम बारीक बारीक उसको पीसेस कर लेना और ग्लास रॉड को ऐसे पेपर के पास लाना, या फिर आप लोग अपना प्लास्टिक का जो रूलर होता है ना वो ले लो, स्केल। आप लोग प्लास्टिक का स्केल को ऐसे करके ग्लास पेपर के जो बीट्स होते हैं, बीट्स ऑफ पेपर, उसके पास लेके आना। क्या वो लोग एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे? कुछ होगा? कुछ भी नहीं होगा। आप एक काम करना, वही जो स्केल है उसको ना अपने ड्राई हेयर में रब करना। जब रब करोगे तो फ्रिक्शन होगा, ठीक है। क्या है ना, हम लोग ना चीज़ों को रब करके भी चार्ज जनरेट कर सकते हैं, इस चीज़ को याद रखना। तो जब हम लोग अपने ड्राई हेयर में उसको रब करेंगे तो क्या होगा, उसके बाद फिर आप लोग वो स्केल को पेपर के पास लेके आना, देखना थोड़ा थोड़ा पेपर का बिट स्केल की तरफ अट्रैक्ट होगा। ये चीज़ तो आप लोग करे होगे, पक्का से करे होगे, है ना। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब हम लोग अपने ड्राई हेयर से स्केल को ऐसे रब किए तो स्केल में कुछ चार्ज आ गया, चार्ज हो गया स्केल। फिर वो स्केल को आप लोग वो उसके पास लेके आए, किसके पास लेके आए स्केल को आप लोग किसके पास लेके आए, आप लोग पेपर बीट्स के पास लेके आए स्केल को, तो वो क्या किया, स्केल उसको अट्रैक्ट कर लिया, because scale में चार्ज आ गया था, तो वो अनचार्ज पेपर बीट्स को अट्रैक्ट कर लिया। क्लियर? तो यहाँ पर क्या है ना, मैं ग्लास रॉड का बता रही हूँ। जैसे कि अगर हम लोग एक तो ग्लास रॉड लेंगे सिंपली, यहाँ पर बोलने का मतलब ये है कि जब हम लोग कोई दो ऑब्जेक्ट को रब करते हैं तो उनमें चार्ज आ जाता है, इसलिए मैं यहाँ पर ये चीज़ लिखी हूँ। जैसे कि यहाँ पर एक तो ग्लास रॉड है, ग्लास रॉड को हम लोग सिल्क क्लॉथ के साथ रब करेंगे, ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में।
<clears throat> ग्लास रॉड को आप लोग सिल्क कपड़े के साथ ऐसे ऐसे रब करोगे, ठीक है, तो आप लोगों को वहाँ पर ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ग्लास रॉड में क्या चार्ज आएगा और वो सिल्क क्लॉथ में क्या चार्ज आएगा। तो बच्चों इसमें ऐसा होता है कि जब हम लोग ग्लास रॉड को रब करते हैं सिल्क कपड़े के साथ, तो जो रॉड है उसमें आ जाता है पॉजिटिव चार्ज और सिल्क में आ जाता है नेगेटिव चार्ज। इसको याद रखना, रॉड में पॉजिटिव और किसमें, सिल्क क्लॉथ में नेगेटिव। अब किसी में अगर नेगेटिव चार्ज आ रहा है, किसमें आ रहा है, सिल्क क्लॉथ में आ रहा है, नेगेटिव चार्ज आ रहा है, मतलब डेफिनेटली ये इलेक्ट्रॉन गेन किया होगा और ग्लास रॉड को मिला पॉजिटिव चार्ज, पक्का यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल गया होगा, यही तो होता है ना। तो यहाँ पर रीज़न आप लोगों को एग्जाम में पूछता है, this is because of the transfer of some free electrons from the glass rod to the silk cloth. कुछ फ्री इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हो गए ग्लास रॉड से सिल्क क्लॉथ में, तो ग्लास रॉड से कुछ फ्री इलेक्ट्रॉन्स निकल गए। देखो ग्लास रॉड में इतने इलेक्ट्रॉन्स फ्री नहीं रहते, वो इंसुलेटर है, ठीक है, थोड़े बहुत उसमें जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो लोग निकल गए और वो लोग चले गए सिल्क क्लॉथ में। तो ग्लास रॉड से निकल गए तो ग्लास रॉड को मिल गया पॉजिटिव चार्ज और सिल्क क्लॉथ में आ गए तो सिल्क क्लॉथ को मिल गया नेगेटिव चार्ज। क्लियर? इस ये आएगा एग्जाम में, पक्का से आएगा। वैसे ही एक इबोनाइट रॉड और एक फर का देता है। देखो वैसे एक इबोनाइट रॉड होता है बच्चों, इबोनाइट रॉड एंड फर। अगर हम लोग इबोनाइट रॉड को फर से ऐसे रब करेंगे, because रब करने से ना चार्ज जनरेट होता ही है। अगर मैं भी इसको अपने हाथ से रब करी, ऐसे रब करी, या फिर इसको मैं क्लॉथ से रब करूँगी, अभी नॉर्मली हम लोग का डे टू डे एक्टिविटी में फ्रिक्शन होता है, बट ऐसा नहीं है कि इतना ज़्यादा फ्रिक्शन हो जाता है कि ज़्यादा चार्ज डेवलप होगा। चार्ज डेवलप होता होगा बट उतना नहीं, ठीक है ना। सो, अगर हम लोग इबोनाइट रॉड को रब करेंगे फर के साथ, तो इस कंडीशन में किस में क्या चार्ज आएगा, ये भी आएगा। इबोनाइट रॉड में नेगेटिव और फर में आएगा पॉजिटिव। इबोनाइट रॉड में नेगेटिव आया मतलब डेफिनेटली इसके पास इलेक्ट्रॉन आया है, और फर हो गया पॉजिटिव मतलब यहाँ से इलेक्ट्रॉन गया है। तो इसका कैसे लिखेंगे, this is due to the transfer of free electrons from fur to the ebonite rod, ऐसे ही आता है। और एक चीज़ याद रखना, ये ये लाइन इंपॉर्टेंट है, एक चार्ज्ड ऑब्जेक्ट अट्रैक्ट करता है न्यूट्रल ऑब्जेक्ट को। डेफिनेटली जो मैं आप लोगों को ये नहीं बोली कि हम लोग स्केल को अपने ड्राई हेयर में रब करेंगे, ठीक है, और हम लोग उसको पेपर के पास ऐसे लेके आएंगे तो पेपर को अट्रैक्ट कर लेगा, तो पेपर था वहाँ पर न्यूट्रल और स्केल हो गया चार्ज्ड ऑब्जेक्ट। तो चार्ज्ड ऑब्जेक्ट न्यूट्रल ऑब्जेक्ट को, न्यूट्रल का मतलब जिसमें चार्ज नहीं होगा, अट्रैक्ट कर सकता है, कर सकता है ना। तो यहाँ पर वो मैं ऐसे लिख दे रही हूँ, स्केल एंड पेपर, ये आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए, आप लोगों को याद रहेगा बोल के, ऐसे लिख मत देना आप लोग एग्जाम में, ठीक है। <laughs> ओके, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स आपको पता है। अब ये कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, जैसे कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पढ़ते हो, कंजर्वेशन ऑफ और क्या पढ़े हो, law of conservation of mass पढ़े हो, वैसे कंजर्वेशन ऑफ चार्ज है कि हम लोग चार्ज को ना क्रिएट कर सकते हैं ना डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। बेसिकली क्या होता है ना, जैसे कि देखो एक ऑब्जेक्ट में अगर चार्ज है, जैसे कि आप लोग पढ़े थे ना अभी जस्ट कि ग्लास रॉड में क्या चार्ज आ जाता है, पॉजिटिव आ जाता है, और सिल्क में जो भी चार्ज आता है, तो एक ऑब्जेक्ट में अगर चार्ज है या पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, तो वो क्यों आता है? या तो इलेक्ट्रॉन वो गेन किया होगा, पढ़े हो आप लोग, या तो वो इलेक्ट्रॉन को लूज़ कर दिया है, किसी को दे दिया है, तभी तो उसमें चार्ज आता है ना। तो बोलने का मतलब ये है कि वहाँ पर ऑटोमेटिकली ऐसे creation and destruction of charge नहीं होता कि वो अपना चार्ज को डिस्ट्रॉय कर दिया कुछ तो उसके पास ये चार्ज आ गया, पॉजिटिव आ गया, कि वो एक्स्ट्रा अपने आप से ही वो क्रिएट कर लिया चार्ज तो उसके पास नेगेटिव आ गया, ऐसा नहीं होता। कोई क्रिएशन कोई डिस्ट्रक्शन नहीं होता, ठीक है। क्या होता है ना, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज हो जाता है। अगर आप दो ऑब्जेक्ट के बीच में करवा रहे हो कोई भी काम, लाइक रब करवा रहे हो उनको, तो वहाँ पर अगर चार्ज जनरेट हुआ है दोनों में, अलग अलग चार्ज है जो भी, तो वहाँ पर रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज हुआ, एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट के बीच में रीडिस्ट्रीब्यूशन हो गया चार्ज, दोनों बांट लिए एक दूसरे में, समझ गए ना, कोई ले लिया कोई दे दिया, लाइक इस टाइप से। तो law of conservation of electric charge क्या है? It states that the sum of all the electric charges, जितना भी इलेक्ट्रिक चार्ज है एक सिस्टम में वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा, मतलब ना वो बढ़ेगा ना वो घटेगा। क्लियर? बढ़ेगा घटेगा इन the sense वहाँ रिडिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा। ओवरऑल जब हम लोग देखेंगे ना दोनों में मिला के, तो वही है, किसी में कम किसी में ज़्यादा देखने को मिलेगा, लेकिन ओवरऑल जब आप प्लस करोगे, एक्सपेरिमेंट से पहले अगर टेन था टोटल चार्ज, तो अगर आप लोग एक्सपेरिमेंट के बाद भी ऐड करके देखोगे तो टेन आएगा। बोलने का मतलब ये है, किसी में कम किसी में ज़्यादा, मतलब इसका निकल के उसमें चला गया या फिर इधर से निकल के इधर में आ गया, ऐसा हो जाता है, रिडिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है, ठीक है। अभी आप लोग कंडक्टर्स एंड इंसुलेटर्स या फिर नॉन कंडक्टर्स के बारे में भी देखोगे। सो कंडक्टर्स, कंडक्टर्स आप लोग पढ़े हो, कंडक्टर्स ऐसे सब्सटेंस होते हैं जैसे कि मेटल्स होता है, आयरन हो गया, कॉपर हो गया, सिल्वर हो गया, ये सब कंडक्टर्स होते हैं। ये ऐसे मेटल्स होते हैं that allow the flow of electric current through them, मतलब करंट उनसे फ्लो कर सकता है, करंट फ्लो कर सकता है मतलब इलेक्ट्रिक चार्जेस फ्लो कर सकते हैं, मतलब इलेक्ट्रॉन उनके अंदर से मूव कर सकता है, ऐसे मूविंग इलेक्ट्रॉन्स देखने को मिलेगा हम लोगों को, ठीक है। अगर इलेक्ट्रॉन्स उनके अंदर में मूव कर रहा है, ठीक है, तो डेफिनेटली वो लोग करंट कंडक्ट कर पाएंगे, तो उनको हम लोग बोलेंगे कंडक्टर्स। तो क्वेश्चन एंड डेफिनेशन आता है, एग्जाम्पल आता है और ऐसे पूछता है कि conductors electron conductors electric current conduct कैसे कर पाते हैं। रीज़न ये है कि उनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होता है, काफ़ी फ्री इलेक्ट्रॉन्स होता है। और मैं एक चीज़ बता दूँ, इसमें बता देती हूँ, जैसे कि अगर हम लोग एटम देखेंगे किसका, कंडक्टर का, तो कंडक्टर में जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनको ना ये जो न्यूक्लियस है वो उतना ज़ोर से नहीं खींच पाता। मतलब न्यूक्लियस और लास्ट वाले इलेक्ट्रॉन के बीच में ना एकदम बहुत कम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, तो ईजिली हम लोग वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को फ्री कर सकते हैं, ठीक है। और फ्री करके वो लोग आराम से घूम सकते हैं, समझ में आया ना। तो मूविंग इलेक्ट्रॉन्स वहाँ पर मिल जाता है तो वो लोग आराम से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर पाते हैं। तो ये कंडक्टर्स लोग इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर पाते हैं because they have enough free electrons. Enough मतलब काफ़ी अच्छे अमाउंट में उनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। लेकिन जो नॉन कंडक्टर्स होते हैं उनमें उतने फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते। मैं यहाँ पर लिखी हूँ they do not have free electrons, they do not have sufficient amount of free electrons, एकदम negligible amount of free electrons होते हैं, मतलब बहुत कम होते हैं। इसलिए वो लोग इलेक्ट्रिसिटी कर रहे मतलब कंडक्ट नहीं करवा पाते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स नहीं मूव कर पाता है, बहुत कम होते हैं उनके पास। एग्जाम्पल आप लोग देख सकते हो, ठीक है। Okay, now how an object is charged. एक ऑब्जेक्ट को हम चार्ज कैसे कर सकते हैं? बहुत ईजी है। देखो तीन तरीका होता है बच्चों, एक ऑब्जेक्ट को अगर चार्ज करना है तो तीन तरीका है, एक फ्रिक्शन, एक कंडक्शन, एक इंडक्शन। फ्रिक्शन का मतलब ऐसे दो ऑब्जेक्ट को अगर आप रब कर रहे हो, ठीक है, तो एक जगह से इलेक्ट्रॉन निकल के दूसरे में चला जाएगा और दोनों में चार्ज आ जाएगा, एक में पॉजिटिव एक में negative. Clear? So charging by friction, जब दो ऑब्जेक्ट को हम रब करते हैं तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स एक एक ऑब्जेक्ट से निकल के दूसरा में चला जाता है, तो दोनों में कुछ ना कुछ चार्ज आ जाता है, एकदम सिंपल। दूसरा बाय कंडक्शन। कंडक्शन का मतलब होता है टच करके, ठीक है। An uncharged object can be charge. जैसे कि हमारे पास एक अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट है, मैं इसका डायग्राम बना दी हूँ। एक हमारे पास अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट है, ये रहा। सपोज हम लोग यहाँ पर एक अनचार्ज्ड बॉल लिया, ये जो स्टैंड है ना जिसमें इसको लगाएंगे इंसुलेटेड स्टैंड है, ये कंडक्ट नहीं कर पाएगा, ठीक है। हमारे पास एक अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट था, मेरे को इसको चार्ज करवाना है, मतलब इसमें चार्ज नहीं है अभी बिल्कुल भी, लेकिन मेरे को इसको कंडक्शन मेथड से चार्ज करवाना है। तो कैसे करवाएंगे? एक तो एक तो चार्ज्ड ऑब्जेक्ट को हम लोग पहले अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट के पास लेके आएंगे और टच करवाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर इसके पास लेके आई पॉजिटिवली चार्ज रॉड, एक रॉड है जिसमें पूरा पॉजिटिव चार्ज भरती है, मैं उसको लेके आके इसके पास टच करवाऊंगी, ऐसे पूरा कॉन्टैक्ट में लाऊंगी, ठीक है। जब हम लोग इसको कॉन्टैक्ट में लाएंगे तो इसमें जो चार्ज होगा डेफिनेटली इसमें भी आ जाएगा, लेकिन इसमें पॉजिटिव चार्ज है। आप लोग सोचोगे कि मैं प्लस पॉजिटिव चार्ज वाला रॉड को टच करवाऊंगी तो प्रोटॉन्स इसमें चला जाएगा, तो बच्चों प्रोटॉन्स मूव नहीं करता। अगर आप लोग इसको टच करवाओगे इसमें तो इसमें पॉजिटिव चार्ज था, इसमें भी पॉजिटिव चार्ज आएगा, पर इसमें कैसे आएगा? यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल के इसमें चले जाएंगे। इलेक्ट्रॉन जब एक सब्सटेंस से निकल जाता है तो उसमें आता है पॉजिटिव चार्ज, और यहाँ पर आप लोग पॉजिटिव रॉड को टच करवा रहे हो अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट से, इसीलिए इसको पॉजिटिव चार्ज ही रखना है अपने में। तो ये पॉजिटिव चार्ज कैसे लाएगा? अपने कुछ इलेक्ट्रॉन्स को इसको दे के। क्लियर? क्योंकि प्रोटॉन्स तो मूव नहीं करता है। तो यहाँ पर हम लोग टच करवा के चार्ज्ड ऑब्जेक्ट को अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट के कांटेक्ट में लाए तो जाके चार्ज हुआ। तो इस प्रोसेस को बोलेंगे चार्जिंग बाय क्या? Charging by conduction. और जो तीसरा मेथड है वह है चार्जिंग बाय इंडक्शन। वह है charging by induction. Charging by induction का मतलब है, इंडक्शन का मतलब बच्चों घर वाला इंडक्शन नहीं, <clears throat> इंडक्शन का मतलब होता है विदाउट टच। मतलब यहाँ पर हम लोग अगेन एक अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट को ही चार्ज करेंगे, है ना, पर कैसे? एक चार्ज्ड ऑब्जेक्ट लेके आएंगे पर टच नहीं करेंगे। टच करेंगे तो ये कंडक्शन वाला प्रोसेस हो जाएगा। उसके पास में ला के, बहुत पास लेके आएंगे तो वो ना <clears throat> charge हो जाता है, अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट चार्ज हो जाएगा, पर हम लोग को टच नहीं करना है। तो यहाँ पर डायरेक्ट फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स नहीं होता। यहाँ देखो कैसे होता है। <clears throat> ओके, जैसे कि हम लोग के पास एक ठो अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट था, सिंपल वो बॉल जैसा था। हम लोग क्या किए, अभी इसको भूल जाओ, हम लोग क्या किए, एक ठो नेगेटिवली चार्ज रॉड लेके आए और हम लोग को इसके बहुत पास लेके आना है, पास ला के इसे रख देना, टच नहीं करवाना है। तो बच्चों जब हम लोग इसके पास लेके आएंगे तो अब देखो, अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर आपके पास कोई अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट है तो अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट का मतलब ये नहीं है कि उसमें एक दाना चार्ज नहीं होगा, वो न्यूट्रल है। समझ में आया? मतलब उसमें पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज दोनों रहेगा। आप लोग पढ़े हो ना एटम के अंदर में तो दोनों चार्ज होते हैं और एटम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। तो यहाँ पर ये जो हम लोग बॉल लिए थे, पहले भी जो हम लोग स्टार्टिंग केस में जो बॉल लिए सब में मैं ए ए लिखी हूँ, वो सब में देखना मैं कोई प्लस माइनस नहीं लिखी हूँ क्योंकि वो न्यूट्रल है, उसके अंदर में पॉजिटिव नेगेटिव इक्वल अमाउंट में है चार्ज लो, ठीक है। तो जब हम लोग ये negative charge negatively charge rod को इसके पास में लेके आएंगे तो क्या होगा, इसके अंदर में अब जो equal number of positively charge and negatively charge particles होंगे वो लोग ऐसे इस टाइप से अरेंजमेंट हो जाएगा। कैसे? आप लोग माइनस वाले को लेके आए हो, अब आप लोगों को पता है ऑपोजिट चार्ज अट्रैक्ट करता है, तो ये क्या करेगा, इसके अंदर में जितने भी पॉजिटिव चार्ज वाले पार्टिकल है उसको अपने तरफ अट्रैक्ट कर लेगा और नेगेटिव वाले तो इससे दूर भाग जाएंगे because repel करता है। नेगेटिव वाले को दूर भगा देगा ये और पॉजिटिव वाले को ऑपोजिट वाले को पास में ले आएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको तो इसमें चार्ज पूरा जनरेट करना है। आप लोग क्या करोगे, जहाँ पर ये नेगेटिव चार्ज आया है ना वहाँ पर टच कर देना। जैसे यहाँ पर देखो, जब टच करवाएंगे तो अर्थिंग हो जाएगा, ये माइनस वाले पूरा आपके बॉडी से नीचे अर्थिंग हो जाएगा, चले जाएगा ज़मीन में, ठीक है। ये माइनस वाले जो चार्ज पार्टिकल्स हैं ये लोग आप लोग टच करोगे तो ये आपके मतलब ये चला जाएगा, अर्थिंग हो जाएगा ये, ठीक है। आप लोग अभी इसको वैसे ही रखे हुए हो ये रॉड को, ये रॉड की वजह से, ये नेगेटिवली चार्ज रॉड की वजह से ये प्रोटॉन्स यहाँ पर एक जगह में एक्यूमुलेट होके रखे हैं, उसको रखे रखे आप लोगों को इसको टच करना है। तो यहाँ से ये माइनस वाला गायब, तो देखो माइनस वाला गायब हो गया, ठीक है। तो क्या बचा, सिर्फ पॉजिटिव वाला बचा। ये पॉजिटिव वाला कब तक रहेगा, जब तक आप लोग इसको साइड में से लगा के रखोगे, टच मतलब टच नहीं करना है ऐसे पास में।
अगर इसको भी आप अर्थिंग कर दोगे ये भी चला जाएगा। समझ में आया? तो यहाँ पर डायरेक्ट फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कहाँ हुआ? बिल्कुल भी नहीं हुआ। मतलब क्या ये चार्ज बॉडी से अनचार्ज बॉडी में डायरेक्टली फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हुआ? नहीं हुआ। इसलिए मैं यहाँ पर लिखी हूँ there is no direct flow of free electrons. और यहाँ पर इस वजह से जो चार्ज इसमें आया अनचार्ज ऑब्जेक्ट में, इस वजह से जो चार्ज आया उसको हम लोग बोलेंगे इंड्यूस्ड चार्ज। इंडक्शन की वजह से जो चार्ज आया उसको बोलते हैं इंड्यूस्ड चार्ज। एकदम सिंपल है, ठीक है। अब डिफरेंस देख लेते हैं charging by conduction and charging by induction. तो कंडक्शन में charging by conduction and charging by induction. तो कंडक्शन में हम लोग अनचार्ज एंड चार्ज ऑब्जेक्ट को पूरा कांटेक्ट में ला रहे थे, लाए थे, पर इस केस में हम लोग कांटेक्ट में नहीं लाए इंडक्शन में, ठीक है, बस बहुत पास लेके आए थे। यहाँ पर पूरा फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हुआ था चार्ज्ड बॉडी से अनचार्ज्ड में, because touch करवाए थे। यहाँ पर ऐसे फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स नहीं हुआ था, ठीक है। इस कंडीशन में जो चार्ज अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट एक्वायर किया वो सेम एक्वायर किया था जैसे यहाँ पर है कंडक्शन का। यहाँ पर हम लोग जो ये चार्ज रॉड लेके आए थे वही सेम हम लोग जब इसको टच करवाए तो ये अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट वही सेम चार्ज एक्वायर किया। तो यहाँ पर जो चार्ज्ड ऑब्जेक्ट है वो वही सेम चार्ज एक्वायर करेगा, सॉरी जो अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट है जिसमें बिल्कुल भी चार्ज पहले हम लोग को देखने को नहीं मिल रहा था वो वही सेम चार्ज ऑब्टेन करेगा जो कि चार्ज्ड ऑब्जेक्ट का होगा। लेकिन इंडक्शन में उल्टा, इंडक्शन में हम लोग कौन सा चार्ज्ड ऑब्जेक्ट लेके आए थे? नेगेटिव वाला, बट यहाँ पर लास्ट में कौन सा चार्ज इसमें आया? पॉजिटिव। तो यहाँ पर जो अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट है उस वो जो चार्ज एक्वायर करेगा वो ऑपोजिट होगा to the charge carried by what? To the charge carried by charged object. Clear? तो मैं यहाँ पर वही चीज़ लिखी हूँ, ठीक है। The charge remains on the object even after the originally charged body has been removed. मतलब यहाँ पर हम लोग टच करके चार्ज कर दिया, एक्चुअल में फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हुआ था, तो अगर आप लोग बाद में इसको हटा भी दोगे ये वाला रॉड को, तो इसमें चार्ज रहेगा, किसमें? इसमें। लेकिन इस कंडीशन में वो चार्ज नहीं रहेगा। अगर आप लोग इसको हटा दोगे तो इसमें वो चार्ज नहीं रहेगा, ठीक है, unless the object is earthed. और दूसरा तरीका यहाँ पर ये बोल रहा है the charge produced on the object is temporary unless the object is earthed. ठीक है, आप लोग जब तक रखे होगे रहेगा, अगर टच भी कर दोगे ना अर्थिंग हो जाएगा। पहला पार्ट हम लोग यहीं पर ख़त्म कर देते हैं बच्चों, क्योंकि अभी दूसरा पार्ट से ना इलेक्ट्रोस्कोप के बारे में दिया है तो वो एक अलग कॉन्सेप्ट जाएगा, और भी धीरे धीरे करके ये सब के बारे में फिर से देखोगे पढ़ोगे, ठीक है। तो पहला पार्ट हम लोग यहीं ख़त्म कर देते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना बच्चों। Thank you.